हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study inter में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग क्लास ट्वेल्थ यानी कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए हिंदी के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का Chapter Wise तैयारी करते हैं। आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज़ का सात नंबर वीडियो है। हिंदी के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए छः वीडियो ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं। तो अगर आप अभी तक इस सभी छः वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जा कर के ज़रूर देख लीजिएगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अभी तो हम लोग Chapter Wise पढ़ाई कर रहे हैं और आपको बता दें कि हम मॉडल सेट टाइप से भी दस वीडियो अपलोड कर चुके हैं, जिसमें मेरे द्वारा टोटल पाँच मॉडल सेट जो है सॉल्व किया गया है हिंदी का। तो अगर आप लोग उसको भी नहीं देखे हैं तो वो भी आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएगा, वहाँ से जा करके आप लोग देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। और आज के इस वीडियो में हम लोग जो है आठ नंबर चैप्टर को देखेंगे। आठ नंबर चैप्टर जिसका नाम है यहाँ पर आप देख सकते हैं सिपाही की माँ, और इसके लेखक है मोहन राकेश। इस चैप्टर से संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे, तो लास्ट तक देखिएगा। और जिस क्वेश्चन का आंसर आपको पहले से पता हो तो उस क्वेश्चन का आंसर आप लोग जो है मेरे साथ साथ ही कमेंट बॉक्स में लिखते चलिएगा। जैसे एक का बी, दो का सी, तीन का डी, इस तरह से लिखते चलिएगा। इससे आपको यह पता चलेगा कि आखिर आपको कितना क्वेश्चन पहले से पता था और इससे आपका मोटिवेशन भी होगा। तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि सिपाही की माँ निम्नांकित में से कौन है। सिपाही की माँ जो है निम्नांकित में से कौन है? तो एक का जो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे विस्नी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। विस्नी जो है सिपाही की क्या थी, माँ थी। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे दो नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि फौजी वहाँ लड़ने के लिए हैं, वे भाग नहीं सकते। जो फौजी, जो फौज छोड़कर भागता है उसे गोली मार दी जाती है डॉट डॉट। उपयुक्त उदाहरण किस पाठ से लिया गया है यह आपको बताना। ये जो पंक्ति है किस पाठ से लिया गया है? तो यहाँ पर आपका जो है दो का जो सही आंसर होगा वो ए होगा। डैट मीन्स याद रखेंगे सिपाही की माँ जो कहानी है इस चैप्टर से यह जो पंक्ति है लिया गया है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे तीन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सिपाही की माँ एकांकी के एकांकीकार का नाम बताएं। इसका नाम आपको क्या करना है, बताना है एकांकीकार का नाम। तो तीन का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे मोहन राकेश। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे हम लोग चार नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मोहन राकेश का जन्म कब हुआ था। तो चार का जो आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे आठ जनवरी 1925 ईस्वी को। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पर आपके पाँच नंबर क्वेश्चन को बोला जा रहा है कि मोहन राकेश का निधन कब हुआ था? तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे तीन दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। आपको बता दें कि इसका PDF आपको हमारे मोबाइल ऐप पर मिल जाएगा, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मोबाइल ऐप का लिंक है, वहाँ से जाकर के आप लोग मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिए। उस पर सभी सब्जेक्ट का PDF मिलेगा, सभी सब्जेक्ट का Video Lecture, सभी सब्जेक्ट का Online Test आपको मिलेगा और स्टडी मटेरियल भी मिलेगा, जहाँ से जाकर के आप लोग बार बार रिवीजन कर सकते हैं। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मोबाइल ऐप का लिंक है, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए, नहीं तो प्ले स्टोर पर सर्च कीजिएगा LGR Study App, तो वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए देखते हैं छः नंबर क्वेश्चन। पूछा जा रहा है कि मोहन राकेश का जन्म कहाँ हुआ था? तो छः का जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जंगरी वाली जंगरी जंगरी वाली गली, अमृतसर, पंजाब। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग सात नंबर क्वेश्चन को। बोला जा रहा है कि मोहन राकेश के बचपन का नाम क्या था? मोहन राकेश के बचपन का नाम आपको बताना है। तो सात का जो आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे मदन मोहन गुगलानी। मदन मोहन गुगलानी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है आठ नंबर क्वेश्चन को। आठ नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है मोहन राकेश रचित एकांकी के नाम बताएं। मोहन राकेश जी के द्वारा लिखे गए जितने भी एकांकी हैं उसका आपको नाम बताना है। तो आठ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा। यहाँ पर आपका आठ का जो बी ऑप्शन है सही होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पैर तले की जमीन, अंडे के छिलके और अन्य एकांकी, यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है यहाँ आपके नौ नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि मोहन राकेश रचित नाटक संग्रहों के नाम लिखें। नाटक जितने भी नाटक संग्रह हैं इनका, उनका नाम आपको क्या करना है, लिखना है। तो नौ का जो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। या आप देखेंगे आषाढ़ का एक दिन, ये क्या है, नाटक संग्रह है किनका, तो मोहन राकेश जी का। आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके दस नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मोहन राकेश के कहानी संग्रहों के नाम लिखे। काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस टाइप के क्वेश्चन ही आपको देखने को मिलेंगे। तो दस का जो आपका डी ऑप्शन है सही होगा, उपयुक्त सभी। That means आप याद रखेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं इंसान के खंडहर, खंडहर, नए बादल। इसके बाद है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फौलाद का आकाश, वारिस। इसके बाद आप देखेंगे जानवर और जानवर, एक और जिंदगी। ये सभी के सभी जो है क्या है, कहानी संग्रह है किनका? तो मोहन राकेश जी का। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके ग्यारह नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि सिपाही की माँ शीर्षक एकांकी किस संग्रह से ली गई है, किस संग्रह से ये सिपाही की माँ जो है वो ली गई है। तो ग्यारह का यहाँ पर जो आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे अंडे के छिलके और अन्य एकांकी इस संग्रह से जो है सिपाही की माँ जो चैप्टर है वो लिया गया है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर हम लोग जो है बारह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किस पात्र का कथन है, किस पात्र का कथन है, क्या कथन है कि भैया मेरे लिए जो करे लाएंगे वे तारों और बंतों के करों से भी अच्छे होंगे ना। तो ये कौन कहती हैं? तो बारह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, याद रखेंगे मुन्नी। ये किसके द्वारा कहा जाता है? तो मुन्नी के द्वारा कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे तेरह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किस पाठ से उद्धृत हैं, कौन चीज़? तो ये जो सेंटेंस है, ये जो वाक्य है किस पाठ से लिया गया, पाठ्य क्या वाक्य क्या है? वाक्य है कि यह भी हमारी तरह गरीब आदमी है, ये वाक्य किस पाठ से लिया गया है? तो तेरह का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे सिपाही की माँ जो पाठ है उस पाठ से ही वह यह वाक्य लिया गया है कि वह भी हमारी तरह क्या है, गरीब आदमी है। नेक्स्ट काफ़ी महत्वपूर्ण है, बोला जा रहा है कि किसने लिखा है, कौन चीज़ लिखा है कि नहीं फौजी वहाँ लड़ने के लिए हैं, वे नहीं भाग सकते, जो फौज छोड़कर जाते हैं उसे गोली मार दी जाती है। ये जो लाइन है इसके लेखक कौन है? तो चौदह का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, that means Mohan Rakesh. Mohan Rakesh यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। इस तरह से आपका जो चैप्टर नंबर आपका आठ है कंप्लीट होता है। और अब हम लोग देखेंगे चैप्टर नंबर नौ की तरफ बढ़ेंगे, बने रहिए और चैप्टर नंबर नौ के सभी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सीख करके ही जाइए, काफ़ी महत्वपूर्ण जो है देखने वाले हम लोग। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखेंगे चैप्टर नंबर नौ को, ध्यान से देखेंगे और सीखने समझने की कोशिश करेंगे, जल्दबाजी में नहीं रहेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, जल्दी जल्दी अपना वीडियो को भगा भगा करके देख लेते हैं, ऐसा नहीं करना है। देखिए आप जो है नौ नंबर चैप्टर, नौ नंबर प्रगति और समाज, और इसके लेखक कौन है? यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नामवर सिंह। तो इस चैप्टर से संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखने वाले हैं, तो लास्ट तक बने रहिएगा। फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि प्रगति और समाज शीर्षक निबंध के निबंधकार का नाम बताइए। तो एक का जो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नामवर सिंह यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि नामवर सिंह का जन्म कब हुआ था। नामवर सिंह का जन्म आपको बताना है कि कब हुआ था। तो दो का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन जो है सही होगा, याद रखेंगे 28 जुलाई 1927 ईस्वी को उनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट आप देखिए तीन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि नामवर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो तीन का जो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे। ये जो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि जीअनपुर, जीअनपुर वाराणसी उत्तर प्रदेश यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग आपके चार नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को, पूछा जा रहा है कि नामवर सिंह के माता पिता का नाम बताइए। इनके माता पिता का आपको नाम बताना है। तो चार का जो सही आंसर होगा वो डी होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भागेश्वरी देवी एवं नागर सिंह, भागेश्वरी देवी एवं नागर सिंह यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके पाँच नंबर क्वेश्चन को, बोला जा रहा है कि मानवर सिंह ने किस विषय पर पीएचडी की उपाधि प्राप्त की? तो यहाँ पर आपका पाँच का जो सही आंसर होगा वो ए होगा। दैट मीन्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पृथ्वीराज रासो की भाषा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पर आपके छः नंबर क्वेश्चन को। छः नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है आपसे पूछा जा रहा है कि हिंदी के विकास में अपभ्रंश का योग पुस्तक किसने लिखी? ये जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखा गया? तो छः का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे नामवर सिंह यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। इस तरह से आपका नौ नंबर चैप्टर भी कंप्लीट होता है। इतना क्वेश्चन आप लोग जो है तैयार रखेंगे। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए। और अगर आप अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं और इस वीडियो के नीचे अगर लाल रंग का बटन दिख रहा है तो उसको दबा करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए अगर आप अभी तक हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा। वहाँ से मोबाइल ऐप ज़रूर जो है आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, जिस पर आपको सभी सब्जेक्ट के महत्वपूर्ण subjective question, objective question, quick revision notes, class notes, मॉडल पेपर का PDF आपको बिल्कुल जो है फ्री में मिल जाएगा। तो जो लोग अभी तक मोबाइल ऐप डाउनलोड नहीं किए हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। नहीं तो प्ले स्टोर पर सर्च कीजिएगा LGR Study App, तो वहाँ से मिल जाएगा। और जो लोग पहले से डाउनलोड करके रखे हैं तो वो अपडेट कर लीजिएगा, अगर अपडेट मांग रहा होगा तो। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।